ये जो अभी आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये है DIZO watch r, जो कि आता है रियलमी की तरफ से। इस वॉच को परचेस किए हुए मुझे ऑलमोस्ट तीन महीना हो चुके हैं एंड ये तीन महीने के बाद में मैं आज इसका रिव्यू कर रहा हूँ कि ये वॉच आपको परचेस करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। एंड ये वॉच का मुझे एक प्रॉब्लम आया है, बहुत बड़ा इशू है इस वॉच में जो कि मैंने फेस किया है। एंड इस वॉच को मैं जब सर्विस सेंटर में लेके गया था वहां का मेरा क्या एक्सपीरियंस था, ये सारी चीजें आज की इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। एंड इस वॉच को सिर्फ मैंने ही नहीं परचेस किया है, मेरे और भी फ्रेंड्स ने परचेज किया है। तो उन लोगों का क्या एक्सपीरियंस है इस वॉच के साथ में, सभी चीजों के बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना। मैं हूं हैदर अली, स्वागत आपका हमारे चैनल TECHY Haidar में। तो अगर आपको DIZO watch r का फ्यूचर नहीं पता है, क्या कुछ स्पेसिफिकेशंस मिलता है इस वॉच में, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं जो इसका हाईलाइटिंग फ्यूचर है। इस वॉच का जो हाईलाइटिंग फ्यूचर है वो है कि वन पॉइंट थ्री इंच का आपको एक एमोलेड डिस्प्ले यहाँ पर देखने को मिल जाता है। हंड्रेड टेन प्लस यहाँ पर आपको स्पोर्ट मोड देखने को मिलता है। यहाँ पर आप हार्ट रेट भी चेक कर पाएंगे। उसके अलावा यहाँ पर आपको five A T M water resistant मिल जाता है। टेन डेज battery life यहाँ पर आपको मिलता है। One fifty plus stylish watch faces आपको इस वॉच में देखने को मिल जाता है, जिसको देखकर हमने इस वॉच को परचेस किया था। चलिए बात करते हैं कि इस वॉच में मुझे आखिर क्या प्रॉब्लम आया है। तो ये वॉच में अभी मुझे जो प्रॉब्लम आया है वो है इसका डिस्प्ले। अगर आप देखोगे तो जो ये जो है अभी काम नहीं कर पाता है, इसका जो टच है वो भी काम नहीं करता है। ये जो प्रॉब्लम है ये मुझे आया था आज से तीन चार दिन पहले। तो ये जो है अंडर वारंटी में है। इस वॉच के साथ में आपको एक साल का वारंटी मिलता है। तो इसको हमने लेके चला गया सर्विस सेंटर में। सर्विस सेंटर में विजिट करने के बाद में जब हम सर्विस सेंटर वालों को ये वॉच दिखाया और जो हमारा वारंटी का पेपर है वो हमने दिखाया, तो वो लोग बोला कि ठीक है आप थोड़ा वेट कीजिए। इस वॉच को वो लोग जो है अंदर लेके गया। ले जाने के बाद में वो फिफ्टीन मिनट के बाद में आया और आने के बाद में बोल रहा है कि हम आपका वारंटी क्लेम नहीं कर सकते। हमने उनसे रीजन पूछा, रीजन वो बताया कि आपने जो है पहले से ही बैक पैनल को खोला हुआ है। बट मैं आपको बता दूं कि मैंने कभी भी इस वॉच का बैक पैनल खोला ही नहीं था, क्योंकि ये अंडर वारंटी में है। तो इस वजह से अगर मुझे कोई प्रॉब्लम आए तो मैंने पहले से ही सोच के रखा था कि मैं जो है सर्विस सेंटर में ही जाऊंगा। तो ये प्रॉब्लम आने के बाद मैं जब मैं सर्विस सेंटर में गया तो वो लोग जो है मेरा वारंटी को क्लेम नहीं किया एंड एक फेक रीजन बताकर मेरा वारंटी क्लेम नहीं किया और मुझे बोला कि आपने जो है बैक पैनल पहले से ही खोल के रखे हैं। बट मैं आपको सच बता रहा हूँ, मैंने कभी भी नहीं खोला था। वो लोग जो है खुद अंदर ले जाकर वो बैक पैनल को खोल के मालूम नहीं क्या चेक किए हैं एंड उसके बाद में लाके बोल रहे हैं कि आपने पहले से ही बैक पैनल को ओपन करके रखा था। एंड ये प्रॉब्लम सिर्फ मेरे साथ में ही नहीं है, मेरे और भी बहुत सारे फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि परचेस किए हैं इस वॉच को, वो लोग के साथ में भी सेम इशू आ रहा है। कुछ ना कुछ प्रॉब्लम इस वॉच में आपको देखने को मिलता ही है। यहाँ पर जो ज्यादातर प्रॉब्लम है वो आता है इसका डिस्प्ले एंड टच के ऊपर। तो अगर ये वॉच को आप परचेस करने के बारे में सोच रहे हो तो प्लीज आप थोड़ा सोच के ही इस वॉच को परचेस करना, क्योंकि ये वॉच का जो एक्सपीरियंस रहा मेरा वो मुझे इतना खास नहीं रहा। उसके बाद में जो इसका वारंटी है उसका भी मैं फ़ायदा नहीं उठा पाया। जो मेरा वारंटी था एक साल का एंड तीन महीना ही हुआ है अभी, और ये वॉच जो है मेरा बेकार हो गया। तो वॉच का अगर प्राइस देखोगे आप लोग तो साढ़े तीन हज़ार चार हज़ार रुपये के प्राइस में आता है। एंड इस प्राइस में अगर आप एक वॉच को छः महीना भी यूज़ ना कर पाएँ तो ये बिल्कुल भी वैल्यूएबल नहीं है। तो अभी भी अगर आप इस वॉच को परचेस करना चाहते हो तो बेशक परचेस कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से मार्केट में आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं और भी बहुत सारे वॉचेस आपको मिल जाएगा इस प्राइस में, तो आप वो भी परचेस कर सकते हो। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। जो मेरा एक्सपीरियंस है इस वॉच के साथ में वो मैंने आपसे शेयर किया। तो वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा एंड ऐसे हेल्पफुल वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी प्रेस कर दीजिएगा। मिलेंगे फिर किसी आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye bye and take care.